कौमी इंसाफ मोर्चा दे आगू लुदे आना दे डीम सी हस्पिताल वेखे पॉंचे मोर्चे दे आगू अदा कैना है के बापू सूर सिंग खाल सादी रहाई लई जिला परशासन नो अर्था अल्टाली कंटे दा अल्टीमेटम दिता गया है लुदे आना दे डीम सी हस्पिताल वेख दाखल बापू सूर सिंग खालसा नो लैनली कौमी इंसाफ मोर्चा दे पंच मेंबर पुझे जथे बापू सूर सिंग खालसा दी सेहत खराब होन कारण उना नो जान दी इजाज़त नहीं होती दे आगों दा क्याना है जेकर सरकार वो नो कोई फैसला ना लिया गया ता ओस ताई तरीक नो डीम सी हस्पिताल दे खेला पक्का मोर्चा खोलंगे अजीत पंजाबी दी अथेंटिक खबरां दी लई सब्सक्राइब करो अजीत वेब टीवी अते ताजी खबरां दी नोटिफिकेशन पॉंग के लई बेल आइकन दे क्लिक करो सब्सक्राइब करें तो बात जेड़ा है दो सेट्वेशन बढ़ गी है एस टैम स्थिति यह है पहली लडाई ता साथी डीम सी दा प्रशाशन है उदे नाल है क्योंकि वह उना नो एक हो जड़ा डिस्चार्ज नहीं कर रहे हैं वह बहाना लूंदे है कि सानुप परस ने जबरी क्या होगा चाहिर कर दो एक तरना देना शुरू करता है पंच बंदे और दे लगातार तरने बैठ गिया है आस ही ओनाना क्या है कि competitors it दिस्चार्ज करने लिए तब तुसी डिस्चार्ज क्यों नहीं कर दे दूजे बनने बापु सुर्ख सेंग जी बहुत पावुक सी गे और वो जाना चौन दे सी बाजिद सी जाना स्थे वो कहन दे सी भी मैंनों तुसी ऐस्तरा ना मारो मैं शहीद होना चौन है कि मेरे नाल जबरदस्ती ना करो मैं मोर्चेच जाना चौन है सो वह बाजिद ने जाना स्थे और असी और संक्तान उपील कर दे हैं यह वकील साहब मेरे नाल थोड़ा प्रकुर्सिंग जी खड़ेया पिजावें हर्याना हाई कोट दे रुपील एडवोकेट वरिंदर खारा जी खड़ेया जिना बारे तुसी सारे जान देयां बहुत सीनियर रुकील में लो जाने लंबे समय तो रैक्टस कर रहे हैं यह दे लीगल पॉइंट को आदेना डिसकस कर नगे पर मैं मोर्चे दे तालमेल कमेटी दा मेंबर हों दे नाते और संक्तान उपील कर दा है के सता अधी त्रीक नू आपां एस हॉस्पीटल देवेच पुजना बापकू सूर्च संग जी खाल सानू रिहा करोणा आस्ते कर दो